हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक चू माई यूट्यूब चैनल कैसे हैं आप सब आई होप आप सब बढ़िया होंगे आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी शिफोन की दुपट्टे पर लेस लगाना ये मेरा शिफोन का दुपट्टा है और ये मेरे पास दो तरह की गोल् दरबाली और दूसरी समोसा कट लेस ये लेस आपको इजली मार्किट में मिल जाएंगी तो चलिए फ्रेंड्स आपका ज्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं ये हमारे दुपट्टे का किनारा है इसमें हम डवल फोल्ड करके सिलाई लगा लेंग ये हमने सिलाई लगा ली है अब हम इस तरह से दूसरी साइड भी सिलाई लगा लेंगे ये हमने दोनों साइड सिलाई लगा के कंप्लीट कर ली है अब हम दो पटे पर जालर वाले लेस लगाएंगे इस लेस को हम अंदर की तरफ से लगाएंगे फिर बाहर की तरफ पल्ट देंगे अगर हम इसे बाहर की तरफ से लगाते हैं तो ये खड़ी खड़ी सी लगती है इसलिए हम इसे इस तरह से लगाएंगे, आप देख सकते हैं कि इसे मैं किस तरह से लगा रही हूँ, जब हम दुपट्टे की कोने के पास सिलाई लगाएंगे तो सुई दुपट्टे की बीच में होनी चाहिए, फिर हम इस तरह से सिलाई देते हुए इसे मोड देंगे, इस तरह से, यह हमने दुपट्टे के चारों कोनों में लेस अटैच कर ली है, इस तरह से यह दिख रही है, अब हम इसे इस तरह से करेंगे, और यहां पर हम सिलाई लगा देंगे, इस तरह से, इसके किनारे किनारे में सिलाई लगाते जाएंगे, ये पहले लेस हमारी अंदर की तरफ थी और इस तरह से सिलाई लगाएंगे तो ये लेस हमारी बाहर की तरफ आएगी ये देखिए इसकी फिनिशिंग भी बहुत अच्छी आ रही है तो अब हमने दूपट्टे के चारों तरफ ऐसे ही सिलाई लगा लेनी है अब हम इसमें दूसरी लेस लगाएंगे समोसा कटलेस तो ये इस तरह से हम लगाएंगे अब हम इसके ओपर सिलाई लगा देंगे इसलिए इसको भी हमने दूपट्टे के चारों तरफ लगा लेना है देखी फैंस ये कितना सुंदर लग रहा है और इससे लगाना कितना आसान है आप देख सकते हैं हमने लीज को दूपट्टे में लगा कि अगर आपको ये दूपट्टे का डिजाइन पसंद आया हो तो आप भी इस तरह से अपना दूपट्टा डिजाइन कर सकते हैं तो फ्रेंज आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आप मेरी चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बने बेल आइकन को दवाना ना भूलें ताकि आप ऐसी और भी वीडियो देख सकें तो चलिए फ्रेंज मिलते हैं नेक्स वीडियो में ने आइडिय के साथ तब तक अपना ख्याल रखिएगा गुट बाई